तो भाई हमारे सामने है अपडेटेड एक्पस 204B, E20 रेडी है, अब यार इसमें बहुत सारे अपडेट आचुके है, सारे अपडेट आपको एक एक करके दिखा देता हूं, फिर चलेंगे एक छोटी से राइट पे, साइट प्रोफाइल यहां पे आप चेक कर सकते हो, तो उसका क्या यहां पे इंपेक्ट वरने वाला इसको राइड करते टाइम, आपको बताऊंगा, और नेकल गार्ड यहां पे चेंज हो चुके हैं, जो कि जादा मजबूत लग रहा है, जादा स्टडी है, और जादा प्रीमियम फीलिंग भी आपको देगे चलाते टाइम, स्विच गेर्ज भी चेंज हुए है, जो कि नई डिजाइन के हैं, यहां पे आप देख सकते हो, यह सारी स्विचे चेंज हो चुकी है, आपको याद हो, पुरानी वाली एक्स पल्स में चार्जर यहां पे होता था, सीट के नीचे, जो कि बिल्कुल भी चार्ज करना होता तो आप इसको ओपन करते थे, फिर लगाते थे, लेकिन अभी इसका जो चार्जर है, यूजबी चार्जर, वो यहां पे आ चुका है, यह आप देख सकते हो, ही ज़्यादा कन्वीनिंट है, यहां पे आप फोन को माउंट करके सिधा चार्जर फसा सकते हो, एक और फीचर अपडेट हुआ है कि भाई इसमें तीन अबीएस के मोड मिलता है, रोड ऑफ रोड रैली, तो यह भी राइड करते टाइम आपको बहुत मदद करने वाला है, तो यह होगे भाई बेसिक से अपडेट, बाकी देख सकते हो, प्रोफाइल बहुत शांदाल लग रही है, फ्र परफोर्मेंस अफाई की बैज़िंग है, एकसपाल्स की बैज़िंग है, 4B की बैज़िंग है, और इस्ट्ीकर वग भी सही है, मतबधा अलक से स्टीकर इंग लगाए गयी है, फ्रन्ट में डिस्क है, पीछे भी डिस्क है, लेकिन अबिस खाले इसके फ्रेंट में मिलता ह है एसा पूरा इसका प्रोफाइल है हंटे 20 सेक्षन के टायर देखने को मलता है और इस चैनल को अब सब्सक्राइब करो क्योंकि यार इसमें एसे क्विक वीडियो आपको देखने को मिलती रहेंगी चलो छोड़ी से राइड के सब्सक्राइब देखने को मिलता है कि सीट हाइट भी एक यह मतलब अगरा तो आप इसको इजली चला पाओगे ठीक है और भाई ओफ रोडिंग में तो भाई बहुत ही कमाल किसके सस्पेंशन है क्या बात है अधर तो नहीं जाओंगा मैं वो देखो वहाँ प्रॉपर ओफ रोड कर रहा है वो बात करते हैं इसके सस्पेंशन की तो सस्पेंशन सॉफ्ट है मतलब अगर आप कहीं ओफ रोड पैच में होना तो आपको अच्छी कमफर्ट दे देंगे आप इसली अच्छे से अपना ओफ रोड कम्प्रीट कर पाऊगे इनफेक्ट लाइट वेट है यह मोटर साइकल है कि भाई आप इसको मल्टी परपस तरीके से यूज कर पाऊगे बाकी ओफ रोड के लिए तो भाई अगर आपका बिल्कुल ऐसा है ना कि आपको मोस्ट वैल्यू फॉर मनी ओफ रोड मशीन चाहिए आपका बजट बहुत लिमिटेड है क्योंकि जिस बजट में आती है न तो अ कर दाओं पे चाहिए शेलिया के मॉद्य देखने साथ पैजय हों करते हैं सब्सक्राइल में नहीं मुझे देखना धर मेंसट घ्नमियू अगरी सकते हैं विए है पूरे नहीं आते हैं ब्रेक्स मैंने आपको बताई दिये हाँ कॉर्णरिंग वगयरा भाई ओफ रूडर है तो आप उतनी एक्सपेक्ट नहीं कर सकते बट ठीक है मतलब आप नॉर्मल अगर करना चाहो तो जैसे मैंने बोला नॉर्मल स्ट्रीट के लिए भी आप इसको यू दमदार है मतलब इससे जादा दमदार सस्पेंशन आपको ओफ रोडिंग के लिए भाई इस बजट में तो कोई भी नहीं दे रहा और अभी तो इसमें बहुत सारे फीचर से चार्जर यहां पर आगया है फ्रसा ज्यादा कन्वीनेंट हो गया है पहले सीट के नीचे होता और फीचेस में हाँ वह भी आ गया है रियल टाइम मैलेज वगरा भी दिखाता है क्योंकि अच्छी बात है यह भी नकल गार चेंज हो गया है चोटा सा रिव्यू है यहां पर बाकी डेटेल रिव्यू आप देखना चाहते हो तो एट वाई मोटराइट पर जाके देख सकत जीक देखने हो यह इसका प्रो मॉड़ल में और कुछ चेंज़ भी है पेली चीजे आपको दिख रहा हो और लिए काफी जादा हो गया है इस टेंडर में यहां से आप इसको एट ने स्की कर सकते हो यह फीकलि आपको प्रो मॉडल्स में देखने को मिलेंगे सीठी है इसक फीचर्स लगभग सेमी है